Hello guys, welcome back to the new video. दोस्तों jio AirFiber हो या फिर airtel airfiber, दोनों के अंदर कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है भाई। jio का जो एयर फाइबर है हमने अपने घर पर पूरे छः महीने यूज़ किया है, ठीक है। एंड इसको इंस्टॉल जब हमने कराया था दोस्तों, हमने टोटल यहाँ पे जो खर्चा दिया था वो था पाँच हज़ार दो सौ चालीस रुपये, यानी कि बावन सौ चालीस रुपये। अब दोस्तों बहुत ही ऐसी फैसिलिटी, बहुत से ऐसे ऑफर आ चुके हैं jio के अंदर, जिसके थ्रू दोस्तों आप जो है jio AirFiber को बहुत ही सस्ते में लगवा सकते हो। अब यहाँ पर airtel की बात करें तो airtel का हमने एयर फाइबर इसलिए नहीं लगवाया था because हमारे पास jio का एयर फाइबर लगा के हमने एक्सपीरियंस कर लिया था। तो, तो भाई airtel का जो एयर फाइबर है उसका भी जो एक्सपीरियंस है ऑलमोस्ट सेम रहने वाला था। सिर्फ डिफरेंस क्या था कि दोस्तों यहाँ पर आपको jio AirFiber के अंदर जो चैनल्स और ओटीटी है वो थोड़ी ज्यादा मिल जाती हैं, और airtel के एयर फाइबर के अंदर दोस्तों आपको चैनल्स एंड ओटीटी कंटेंट थोड़ा सा कम देखने को मिलता है। बाकी दोस्तों दोनों ही Jio and Airtel air fibre के अंदर आपको वन टीबी वन टीबी का ही दोस्तों जो है यहाँ पर टोटल कंजप्शन देखने को मिलता है। अब इसके बारे में डिटेल में हम बात करने वाले हैं, तो सबसे पहले जान लेते हैं दोस्तों यहाँ पर Airtel and Jio air fibre के अंदर प्लान कौन कौन से आते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये भी जान लेंगे बुकिंग वगैरह कैसे होती है। तो सबसे पहले बुकिंग से Start करते हैं। अगर आप jio AirFiber लगवाने का प्लान बना रहे हो भाई, ठीक है, तो jio की वेबसाइट पे जाके दोस्तों आप जो है jio AirFiber को ऑप्शन को सिलेक्ट करोगे एंड वहां पर दोस्तों अपनी बेसिक डिटेल डालनी है आप लोगों को, ठीक है, जैसे कि अपना नाम, नंबर और लोकेशन वगैरह डालनी है। जो आप लोगों से मांगा जाएगा ना ऑप्शन, तो प्रॉपर आपको वो डाल देना। तो तीन से चार डिटेल आप लोगों से मांगी जाएगी। उसके बाद दोस्तों जो भी आपके एरिया के अंदर भाई jio का डिस्ट्रीब्यूटर होगा तो वो आप लोगों से कॉन्टैक्ट कर लेगा। Then उसके बाद जो है आपके प्लान की इंस्टॉलेशन या फिर दोस्तों जो भी आपकी डॉक्यूमेंट्री वगैरह होनी है, आपसे पेमेंट वगैरह तीन महीने का अगर आप बेसिक प्लान लेते हो तो तीन महीने का एडवांस पेमेंट आप लोगों से लिया जाता है। सेम बात करें यहाँ पे airtel का, airtel के ऊपर भी भाई सेम टू सेम आपको वेबसाइट के ऊपर जाके जो है अपनी टोटल डिटेल डालनी है। तीन चीजें, नाम, नंबर और लोकेशन दोस्तों। उसके बाद अगर आपको लगता है कि आपके एरिया के अंदर ऐसे दिखाता है कि your area is not available, मतलब एयर फाइबर आपके एरिया के अंदर अगर अवेलेबल नहीं है तो वहां पे कोई भी जो भी नियर आपके शहर लगता होगा, सिटी लगता होगा, टाउन लगता होगा, तो उसका पिन कोड एरिया डाल के क्वेरी को सबमिट कर देना। उसके बाद जब airtel के एग्जीक्यूटिव आपको कॉल करेंगे, जो भी डिस्ट्रीब्यूटर होगा, तो उनको आप वर्बली बोल सकते हैं, वो बता देंगे दोस्तों कि आपके एरिया के अंदर airtel का एयर फाइबर अवेलेबल है या फिर नहीं है। जो भी नए ऑफर या फिर प्लान्स होंगे वो भी आप लोगों को वो शेयर कर देंगे। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं jio AirFiber के अंदर हमें कौन कौन से प्लान देखने को मिलते हैं। अब jio AirFiber के अंदर दोस्तों यहाँ पर जो स्टार्टिंग प्लान है वो है पाँच सौ निन्यानवे का, जिसके अंदर हमें जो है भाई थर्टी एमबीपीएस की स्पीड मिलती है, वन टीबी डाटा की लिमिट मिलती है। अगर आपका वन टीबी डाटा दोस्तों खत्म हो जाता है तो भाई आपकी जो स्पीड है ना वो सिक्सटी फोर केबीपीएस में कन्वर्ट हो जाती है, यानी कि जो स्पीड है वो टू जी से बेकार हो जाती है, मतलब ना के बराबर आपका इंटरनेट चलने वाला है, तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। इसके बाद दोस्तों इस प्लान के अंदर आपको 800 plus TV, live TV channels मिलते हैं भाई, ठीक है। एंड यहाँ पर दोस्तों आपको 14 प्लस ओटीटी ऐप देखने को मिल जाती है, जिसके थ्रू दोस्तों आप जो है अच्छे से जो कंटेंट है उसको कंज्यूम कर सकते हो भाई। अच्छे से आपको मतलब काफी मजा आने वाला है। आपको एक सेटअप बॉक्स मिल जाएगा जिसके थ्रू आपको ये इतने सारे चैनल्स देखने को मिलेंगे और जो ओटीटी कंटेंट है वो jio टीवी प्लस ऐप है इनका, ठीक है, उसके थ्रू दोस्तों आप जो है सब कुछ एक्सेस करने वाले हो। अब यहाँ पर दोस्तों इनके हाईएस्ट प्लान की बात करूँ तो इनका हाईएस्ट प्लान जाता है भाई वन जीबीपीएस का, जिसके अंदर दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर जो है तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे की टोटल कॉस्ट पे करनी पड़ती है और जो अठारह परसेंट जीएसटी है वो सभी प्लान के अंदर आपको एक्स्ट्रा पे करनी पड़ेगी। इसी जगह आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर दोस्तों इनके बीच के जो प्लान है, वैसे देखा जाए तो इनके टोटल छह प्लान आ जाते हैं। नॉर्मल प्लान पाँच सौ निन्यानवे का है। इसके बाद दोस्तों जो इनका अगला प्लान है वो है दोस्तों आठ सौ निन्यानवे का। तीसरा प्लान दोस्तों इनका आता है ग्यारह सौ निन्यानवे का। इसके बाद मैक्स में प्लान इनके आ जाते हैं, तो मैक्स के प्लान थोड़े से महंगे हो जाते हैं, उनका भाई लेके कोई फायदा है नहीं आप लोगों को। अब यहाँ पर दोस्तों बात करें airtel airfiber की, airtel airfiber के अंदर जो बेसिक प्लान आता है भाई वो छह सौ निन्यानवे का है, जिसके अंदर आपको चालीस एमबीपीएस की स्पीड मिलती है और वन टीबी का ही दोस्तों आपको टोटल यहाँ पे डाटा कंजप्शन मिल जाता है। अगर आपका वन टीबी इन केस खत्म हो जाता है भाई, ठीक है, तो उस केस के अंदर दोस्तों आपको चौंसठ के की स्पीड नहीं मिलेगी, आपको टू एमबीपीएस की स्पीड मिलती रहेगी। यानी कि आराम से फिर भी आपका कोई यूट्यूब वीडियोस, सोशल मीडिया पे कंटेंट वगैरह आप कंज्यूम कर सकते हो, मतलब कि नेट बिल्कुल बंद नहीं होगा आप लोगों का, मतलब थ्री जी की स्पीड आपको आराम से मिलती रहेगी। इसके प्लान के अंदर दोस्तों आप लोगों को जो है साढ़े तीन सौ टीवी चैनल्स मिल जाते हैं, जो कि एच डी टीवी चैनल्स होंगे, एस डी एंड एच डी दोस्तों। इसमें लाइव टीवी चैनल्स भाई ना के बराबर मिलते हैं। और यहाँ पर दोस्तों कुछ ओटीटी ऐप भी आपको मिल जाती है, जैसे jio के केस के अंदर प्रॉपर आपको चौदह ओटीटी ऐप मिलती है, तो यहाँ पे भाई दावा किया जाता है कि आपको बीस प्लस ओटीटी ऐप मिलेंगी। डिस्नी प्लस हॉटस्टार मिल जाएगा अलग से दोस्तों आपको जो एयरटेल एक्सट्रीम प्ले के अंदर जो है इनका खुद का एक सब्सक्रिप्शन बंडल है, उसके अंदर दोस्तों आपको जो है बीस प्लस ओटीटी ऐप देखने को मिल जाती है। अब यहाँ पे दोस्तों जो बीस ओटीटी ऐप है उसमें से कुछ ऐसी ओटीटी ऐप है जो कि इतनी काम की नहीं है, बट फिर भी दोस्तों आपको काफी अच्छा कंटेंट देखने को मिल जाता है। जैसे कि आपको डिस्नी प्लस हॉटस्टार तो मिल ही जाता है, साथ में सोनी लीव भी आप लोगों को मिल जाता है, जी फाइव मिल जाता है भाई, ठीक है। इसके अलावा आलतू फालतू की जो ओटीटी कंटेंट है वो आपको देखने को मिल जाता है, वो आपको jio के अंदर भी मिलता है, बट jio के अंदर क्या है कि आपको jio सिनेमा एक्स्ट्रा एक प्रीमियम वाला जो सब्सक्रिप्शन है वो देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे दोस्तों आपको अमेजॉन प्राइम और नेटफ्लिक्स का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है एज पर your दोस्तों जब आप प्लान चूज करते हो। बट airtel के अंदर भाई अमेजॉन प्राइम या फिर दोस्तों नेटफ्लिक्स की कोई फैसिलिटी नहीं मिलती है एयर फाइबर के अंदर दोस्तों। एंड यहाँ पे दोस्तों airtel का जो अगला प्लान है वो है सात सौ निन्यानवे का। तीसरा प्लान दोस्तों इनका है आठ सौ निन्यानवे का। जो सात सौ निन्यानवे का प्लान दोस्तों उसके अंदर क्या आएगा, आपको डीटीएच कनेक्शन नहीं मिलेगा, पर आठ सौ निन्यानवे प्लान के अंदर भाई आपको जाकर सौ रुपया एक्स्ट्रा देते हो, ठीक है, तो भाई आपको डीटीएच कनेक्शन भी मिल जाएगा, साथ में आपको जो स्पीड है वो हंड्रेड एमबीपीएस की मिल जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों क्या है कि jio थोड़ा सस्ता लगता है एज कंपेयर airtel दोस्तों। तो प्लान तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि कौन कौन से प्लान airtel airfiber के अंदर और jio AirFiber के अंदर अवेलेबल है। अब यहाँ पे गाइस अगर आप jio AirFiber लगवाना चाहते हो तो jio AirFiber के अंदर टोटल आपको तीन डिवाइस मिलते हैं, एक आउटडोर यूनिट मिलते हैं, इंडोर यूनिट मिलते हैं, एक सेटअप बॉक्स मिल जाता है आप लोगों को। सेटअप बॉक्स क्या है, डायरेक्ट आपका फाइबर कनेक्शन से कनेक्टेड होता है, यानी कि बाय केबल कनेक्टेड होता है। और इसके अंदर क्या है कि जब आप टीवी वगैरह चलाओगे, चैनल्स वगैरह चलाओगे, जो डेटा है आपका कंज्यूम किया जाएगा। बट यहाँ पे बात करें airtel की, तो airtel के अंदर अगर आप जो airtel airfiber लेते हो तो यहाँ पे भी आपको तीन डिवाइस मिलेंगे, बट यहाँ पे तीन की जगह आपको एक डिवाइस एक्स्ट्रा मिलता है, वो है डीटीएच कनेक्शन। डीटीएच कनेक्शन के अंदर क्या है ना, आपके छत के ऊपर एक छतरी लगा दी जाएगी, जो कि पुराने जमाने में आप लोग डीटीएच कनेक्शन लेते थे ना, तो वो सेम टू सेम फीलिंग आपको आने वाली है airtel के अंदर। यहाँ पर दोस्तों छत के ऊपर जब छतरी लग जाती है उससे एक केबल आती है, जो कि airtel का सेटअप बॉक्स आप लोगों को दिया जाता है, फोर के सेटअप बॉक्स है, ठीक है। इस सेटअप बॉक्स के पीछे वो केबल कनेक्ट कर दी जाती है, फिर उस सेटअप बॉक्स से आपका जो टीवी है स्मार्ट में कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो वहाँ पर दोस्तों आपको साढ़े तीन सौ टीवी चैनल्स मिल जाते हैं। बट यहाँ पे बेनिफिट ये मिल जाता है दोस्तों, अगर आपका इन केस इंटरनेट डाउन हो जाता है तो भाई आपको टेंशन फ्री हो गए, आप डीटीएच कनेक्शन तो यूज़ कर सकते हो, आपका भाई साहब वहाँ पे मनोरंजन बिल्कुल बंद नहीं होगा। बट यहाँ पे एक माइनस पॉइंट ये है कि इन केस अगर आपकी छतरी हिल जाती है, कोई भी मतलब बंदर वगैरह हिला देता है, तो भाई आपके जो चैनल्स हैं इनके वो उड़ जाएंगे। फिर आपको भाई airtel के एग्जीक्यूटिव को बुलाना पड़ेगा, उसकी जो डायरेक्शन है या फिर उसकी जो डायमेंशन है वो दोबारा से सेट करानी पड़ती है, तब जाके आपके जो चैनल्स है सिग्नल आएंगे, तब आपके Channel चलेंगे। बट jio AirFiber के अंदर अगर आपका नेट बंद हो जाएगा तो आपका सारा कुछ डब्बा हो जाएगा, वहाँ पे कोई Channel नहीं चलेगा, कोई ओटीटी ऐप नहीं चलेगी, ना ही आपका इंटरनेट चलेगा। तो दोनों के अंदर भाई थोड़ा थोड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। airtel अपनी जगह ठीक है और jio अपनी जगह ठीक है भाई। अब यहाँ पे jio के अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि आठ सौ प्लस टीवी Channel मिल जाते हैं, जो कि काफी ज्यादा होते हैं भाई, ठीक है। बट airtel के अंदर आपको साढ़े तीन सौ ही टीवी Channel मिलते हैं। दोनों के अंदर जो एंड्रॉइड बॉक्स आप लोगों को मिलता है वो फोर के सपोर्ट करता है, ठीक है। एंड जो वाईफाई राउटर मिलता है दोस्तों, ये भी आप लोगों को जो है ड्यूल बैंड राउटर मिलते हैं। साथ में ही दोनों जो है वाईफाई सिक्स को भी सपोर्ट करते हैं भाई, ठीक है। तो यानी कि टेक्नोलॉजी वाइज दोनों ही अच्छे हैं। सेटअप बॉक्स की बात करें तो अब jio का जो सेटअप बॉक्स दोस्तों वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है, नो डाउट दोस्तों। बट airtel का जो सेटअप बॉक्स प्रोवाइड किया जाता है हमें, ठीक है, फोर के सेटअप बॉक्स, वो थोड़ा सा लैगी है, ठीक है, वहाँ पर थोड़ी सी परफॉर्मेंस डाउन मिलती है भाई, ठीक है। अभी मुझे ये नहीं पता कि भाई इनकी प्रॉपर एक स्पेसिफिकेशन क्या है jio के सेटअप बॉक्स की और airtel के सेटअप बॉक्स, क्योंकि इनके डब्बे के ऊपर कोई ऐसी हार्डवेयर स्पेसिफिकेशन मेंशन नहीं की जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर इनके स्पीड की बात करें तो जो आपको jio airfiber five ninety nine के अंदर तीस एमबीपीएस की स्पीड प्रोवाइड करता है, अगर आप ये स्पीड चेकआउट करने जाते हो तो भाई आपको हमेशा जो स्पीड है ना 25 से लेके 29 एमबीपीएस देखने को मिलेगी, यानी कि जो स्पीड है 30 एमबीपीएस से कम देखने को मिलेगी मिलेगी आपको। बट airtel के केस के अंदर ऐसा नहीं है भाई। airtel आपको क्या है ना, airtel आपको हमेशा 10 या 5 एमबीपीएस एक्स्ट्रा देगा। अगर आप यहाँ पे 40 एमबीपीएस का प्लान ले रहे हो उनका 699 का दोस्तों, ठीक है, तो ये प्लान दोस्तों आप लोगों को 40 एमबीपीएस की स्पीड प्रोवाइड करता है, तो आपको 40 नहीं मिलेगी, आपको 45 या फिर 50 एमबीपीएस की स्पीड हमेशा मिलती रहेगी। अगर आप इसको थोड़ी थोड़ी देर बाद भी चेकआउट करोगे ना तो आपको एक्चुअल में ना 5 से 10% एक्स्ट्रा देखने को मिलने वाला है। तो airtel हमेशा जो स्पीड है वो थोड़ी एक्स्ट्रा प्रोवाइड करता रहता है। बट मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि अगर आपके एरिया के अंदर भाई एयर फाइबर नहीं अवेलेबल है तो टेंशन नहीं लेनी है, आप लोगों को भाई फाइबर कनेक्शन की तरफ जाना है, क्योंकि फाइबर कनेक्शन ज़्यादा सेंस बनाता है अगर आप एक परमानेंट इंटरनेट सुविधा चाहते हो भाई, ठीक है। बाकी दोस्तों यहाँ पर अगर प्लान की बात करें तो jio AirFiber के अंदर अभी आपको पता है कि जैसे दिवाली धमाका ऑफर इन्होंने चला रखा है, तो ये कोई ना कोई ऑफर चलाते रहते हैं, क्योंकि jio वालों को भाई अपने एयर फाइबर को बहुत ज़्यादा सेल आउट करना है। अब यहाँ पर airtel की बात करें तो airtel के अंदर कोई भी ऐसा ऑफर आपको देखने को नहीं मिलेगा। jioAirFiber के अंदर अभी रिसेंटली ऑफर चल रहा है जो कि है दो हज़ार दो सौ बाईस रुपए देके भाई आप तीन महीने के लिए बुक कर सकते हैं। एंड दिवाली धमाका ऑफर के दौरान कह रहे हैं कि एक साल आपको बिल्कुल फ्री भी मिलेगा।
बट वो एक साल जो है भाई फ्री बिल्कुल कुछ भी नहीं मिलता, ऐसा कुछ है नहीं है। मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी दो वीडियो बना रखी Channel के ऊपर, जाके चेकआउट जरूर से कर लेना। ये बस पागल बनाते हैं, ठीक है। अगर आपको JioAirFiber बिल्कुल फ्री में भाई इंस्टॉल कराना या फिर यूज़ करना, तो उसके लिए भाई आपको एक लाख अस्सी हज़ार रुपये पहले खर्चा करना पड़ेगा, तब जाके आप यहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हैं एज ए फ्री दोस्तों। बट फ्री बिल्कुल भी नहीं है, मैं आपको पहले बता दूं दोस्तों। अब यहाँ पे दोस्तों इसके अंदर क्या है, दो हज़ार दो सौ बाईस रुपये देके आप तीन महीने का प्लान ले सकते हैं JioAirFiber के अंदर, जो कि फाइव नाइन नाइन का बेसिक प्लान होता है। airtel के अंदर क्या है ना, यहाँ पे तैंतीस सौ रुपये का इन्होंने सिस्टम चला रखा है, मतलब कि परमानेंट मोस्टली सभी एरिया के अंदर थर्टी थ्री हंड्रेड आप लोगों से चार्ज ये करते हैं। और आप लोगों को दोस्तों यहाँ पर जो है फाइव नाइनटी नाइन का प्लान भी मिल जाएगा airtel AirFiber के अंदर ही दोस्तों, जबकि आपको साइड के ऊपर तीन ही प्लान देखने को मिलते हैं। airtel का जो एयर फाइबर है पाँच सौ निन्यानवे का बेसिक प्लान भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि तीस एमबीपीएस की स्पीड प्रोवाइड करेगा आप लोगों को, और बाकी जो फीचर्स है, जो बेनिफिट है वो सेम रहेंगे। आपसे यहाँ पे तैंतीस सौ रुपये एडवांस ले लिया जाता है, आपको पाँच महीने, कुछ एरिया के अंदर छः महीने ये प्लान दे दिया जाता है, जिसके अंदर इंस्टॉलेशन टोटली दोनों के अंदर फ्री है। तो जो ये अभी ऑफर वगैरह चल रहा है, इन ऑफर के अंदर ही दोस्तों जो इंस्टॉलेशन है फिलहाल फ्री चल रही है। जब ये दिवाली धमाका ऑफर निकल जाएगा तो जितने भी ओकेजन चल रहे हैं भाई, फेस्टिवल सीजन खत्म हो जाएगा, उसके बाद ये रूटीन में भाई हज़ार रुपये इंस्टॉलेशन आप लोगों से लेना स्टार्ट कर देंगे। तो अगर आपका प्लान बन रहा है भाई JioAirFiber या फिर Airtel AirFiber लगवाने का या फिर फाइबर कनेक्शन भी लगवाने का, तो अभी बिल्कुल फ्री है, ना कोई पाँच सौ रुपये आपसे इंस्टॉलेशन चार्जेस लिए जा रहे हैं, ना ही कोई हज़ार रुपये आप लोगों से बुकिंग चार्जेस लिया जा रहा है। तो जो बुकिंग चार्जेस आपसे JioAirFiber के अंदर लिया जाएगा वो आपका जब आप बाकी की पेमेंट करोगे, रिमेनिंग पेमेंट करोगे ना, वहाँ पे एडजस्ट भी कर दिया जाता है। सेम टू सेम आपको यहाँ पे airtel के अंदर देखने को मिलता है। बट airtel के अंदर मैंने देखा दोस्तों यहाँ पे कोई बुकिंग चार्जेस नहीं होता है, आपको सिर्फ वहाँ पे क्वेरी डालनी होती है एंड जो भी पेमेंट होती है वो आप लोगों से ड्यूरिंग जब आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट्री होती है ना, तो वहाँ पे आपकी फोटो वगैरह भी होती है, तो उसके बाद दोस्तों जो है आप लोगों को एक लिंक भेजा जाता है, उस लिंक को आप क्लिक करके पेमेंट को करते हो, तो वो पेमेंट उसी टाइम आप लोगों से ले ली जाती है। देन उसके बाद आपका जो इंस्टॉलेशन का शेड्यूल है दोनों ही प्लेटफॉर्म के ऊपर शेड्यूल किया जाता है, इंजीनियर वहाँ पे अलाइन किया जाता है। देन आपकी लोकेशन वगैरह देख के आपके घर के ऊपर या फिर ऑफिस के ऊपर जो भी जहाँ पे प्लान लगवाने का प्लान बना रहे हो भाई, ठीक है, आप लोगों को कनेक्शन दे दिया जाता है दोस्तों। बाकी दोस्तों इन दोनों ही प्लान का जो लास्ट में मैं कंक्लूजन बताऊं आप लोगों को, तो मैंने JioAirFiber को छः महीने से ज़्यादा यूज़ किया दोस्तों, ठीक है, और अभी मैंने airtel का एयर फाइबर स्किप किया था because Jio air fibre मैं देख चुका हूँ, तो ऑलमोस्ट सिमिलर सा इनका एक्सपीरियंस था। बाकी मैंने इसलिए दोस्तों सेम प्लान के अंदर जो है मतलब फाइव नाइन नाइन का प्लान लिया, तीस एमबीपीएस की स्पीड है उसके अंदर। मैंने airtel का फाइबर कनेक्शन ले लिया, Airtel Xstream fibre connection, जिसके अंदर मैंने सेम टू सेम दोस्तों वही डीटीएच कनेक्शन मेरे घर पे ऊपर लगा हुआ है, मुझे ड्यूल बैंड राउटर मिल गया, ठीक है, वाईफाई सिक्स को सपोर्ट करता है भाई, ठीक है, साथ में मेरे को साढ़े तीन सौ टीवी चैनल्स मिल गए, यहाँ पे कुछ ओटीटी ऐप भी मिल गई। तो भाई स्पीड जो है ना, स्पीड हमेशा एक्स्ट्रा ही मिलती है, जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था। तो यहाँ पे तीस एमबीपीएस की स्पीड मेरे को प्लान के अकॉर्डिंग मिलनी चाहिए थी, बट मेरे को जो स्पीड है भाई तीस से कई गुना एक्स्ट्रा मिल रही है। तो मैंने कई बार आपको वीडियो में बताया भी दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप स्पीड अभी चेक करोगे ना तो चार सौ, पाँच सौ, छः सौ एम बी पी एस ऐसे स्पीड मिल रही है भाई मेरे को थर्टी एम बी पी एस के प्लान के अंदर। तो वो हो सकता है कि मेरी जो तार है वो गलत कनेक्शन के अंदर लग गई हो, ये भी हो सकता है। बट अगर थर्टी एम बी पी एस का प्लान है तो आपको चालीस से पैंतालीस एम बी की जो स्पीड है वो नॉर्मली आप लोगों को मिलती रहती है। तो मैं आप लोगों को भाई रिकमेंड करूंगा, अगर आपको चैनल्स वगैरह ज़्यादा देखने हैं, ऑलरेडी कंटेंट ज़्यादा कंज्यूम करना है तो आप jio AirFiber ले सकते हो या फिर jio का फाइबर कनेक्शन भी ले सकते हो। अगर आपको नॉर्मल टीवी Channel चलाने हैं, थोड़ा बहुत ऑलरेडी कंटेंट कंज्यूम करना है, इंटरनेट चाहिए बस आप लोगों को, ठीक है, तो आप airtel की तरफ भी जा सकते हो दोस्तों, चाहे एयर फाइबर हो या फिर फाइबर कनेक्शन दोस्तों। बाकी डिपेंड करता है कि आप भाई कौन सा लेना चाहते हैं, एयर फाइबर या फिर फाइबर कनेक्शन। तो मैं तो आप लोगों को रिकमेंड करूंगा सिर्फ वायर वाला कनेक्शन दोनों ही प्लेटफॉर्म का दोस्तों। तो गाइस इस वीडियो के अंदर इतना ही था। अगर आप लोगों को कुछ भी पूछ रहे हो, कोई भी क्वेरी आप लोगों की jio AirFiber से रिलेटेड दोस्तों, ठीक है, Airtel AirFiber से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो दोस्तों। उम्मीद करता हूँ जानकारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई इस वीडियो को लाइक करना, Channel को सब्सक्राइब करना।